बॉलीपूढ अभिनेत्री शिल्पा शेटी सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव रहने वाली अभिनेत्रियों में से एक हैं आए दिन शिल्पा फिटनेस और डांस वीडियो शेयर करती रहती हैं शिल्पा सेटी इन दिनों फिल्म निकंमा के शूटिंग कर रही हैं और उन्होंने फिल्म के सेट से एक वीडियो सोसल मीडिया पर सेयर किया है इस वीडियो में शिल्पा शित्टी फिल्म के निर्देशक सब्वीर खान को फटकार लगाती हुई नजर आ रही है और थंड में कापती हुई भी दिखाई दे रही है इस वीडियो में देखा जा सकता है कि फिल्म के निर्डेशन शिल्पा सिट्टी के साथ ही बैठे हुए हैं और शिल्पा अपने वीडियो में ठंड की शिकायत करते हुए नजर आ रही है अपने वीडियो में शिल्पा कह रही है कि 15 डिगरी सेल्जियस का तापमान है इन्होंने स्वेटर पहना हुआ है और मुझे सिर्फ कॉटन की साड़ी दे रखी है निकम्मा शिल्पा इस वीडियो में एक कंबल लपेटे हुए भी नजर आ रही है बता दे कि ये वीडियो शिल्पा सेट्टी ने मस्ती करते हुए बनाया है और वो निर्देशक को डाक नहीं रही है बलकि फिल्म के सेट्ट में मजाक के मूर में लग रही है शिल्पा सेट्टी की बात सुनकर फिल्म के निर्देशक भी मुस्कुराते हुए दिखाई दे रहे है बतादे कि फिल्म निकम्मा में शिल्प सर्टी के साथ अभिमन्यूज असानी और यूटूब इस्टार सरले सेत्य मुख्य भूमिका में हैं ये फिल्म साथ 2020 में रिलीज होगी शिल्पा इस फिल्म से करीब 13 साल बाद बॉली बुर्ट में कमबैक कर रही है शिल्पा ने भले ही फिल्मों से किनारा कर लिया हो पर वो टीवी रियल्टी शो में बताओर जज नजर आती रहती है बीचे दिनों शिल्पा शिर्टी से सवाल किया गया था क्योंकि बॉली बुर्ट को अलविदा कहने के पीछे क्या कारण था और इस सवाल के जवाब में शिल्पा शिर्टी का कहना था कि मैं इस इंडाश्टी का हिस्सा पहले भी रही हूँ और अभी भी मैं इसका हिस्सा हूँ